Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो आज है हमारा hundred old denim reuse idea challenge का Day- 38, जिसमें हम अपनी पुरानी जीन्स को रीयूज़ करके बनाने जा रहे हैं कुछ क्रिएटिव। वीडियो में बने रहिए, बट आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Let's continue.
तो वीडियो के लिए हमने ले ली अपनी पुरानी जीन्स एंड इसको हमने बिछाया। तो ये आप देख रहे हैं ऊपर से इलास्टिकेटेड है हमारा डेनिम ट्राउज़र। तो मैंने ये इलास्टिक वाला पार्ट कट किया है और जितना भी हमारा नीचे एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल सकता था वो हमने निकाला है और स्ट्रेट करके कट कर लिया। तो ये देखिए, ये अप्रॉक्स दो इंचेस है। अब यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे कट लगा दिए, तो पूरे में यहाँ पे कट लगा दिए हैं। फाइव एम एम के अप्रॉक्स आप कर ले हुए, फाइव सिक्स एम एम पे लगा दोगे कट। और ये लिए हैं मैंने शेल्स। तो कौड़ी शेल्स को लेके यहाँ पे हमने किया है मार्क। तो थोड़ा-थोड़ा गैप करके हम कर लेंगे मार्क। तो सेंटर निकाला है, फिर उसके बाद में हम इक्वली करेंगे दोनों साइड से एंड इस टाइप से हम लगाएंगे। अब शेल्स को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे मैं निडल और थ्रेड की हेल्प से शेल्स को कर रही हूँ अटैच, जहाँ जहाँ मैंने मार्क किया था। इलास्टिक वाले एरिया पे हम कर रहे हैं ये अटैच। अच्छे से टक करके टाइट करते जाएंगे। तो ये हमने कर लिए हैं सारे शेल्स अटैच, और जो एजेस थे उनको हम अच्छे से फिनिश कर देंगे। अगर आपके पास कोई स्टॉपर है आप स्टॉपर भी लगा सकते हो, नहीं तो यहाँ पे मैंने निडल और थ्रेड की हेल्प से कर लिए। और ये लिए है मैंने चेन, तो चेन को मैंने यहाँ पे कर दिया अटैच। दोनों साइड पे हम चेन अटैच कर देंगे। तो इसके दोनों एजेस पे हमने चेन अटैच कर दी। एक साइड पे हुक आ रहा था चेन में और एक साइड पे बिना हुक के नॉर्मल चेन है। तो ये हम देख सकते हैं बन के हुआ है रेडी। आप समझ में तो आ गया होगा। बेसिकली यह है एक चोकर। ये देखिए पहनने के बाद में लुक आएगा ऐसा। तो I hope आपको ये मेरा ओल्ड वेस्ट डेनिम से बना हुआ चोकर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।